नमस्कार आपने देखना सुरू किया है दर्शन्यूज मैं हूँ दिव्यान्सू संसत के निचले सदन लोकसभा में उस कड़े कानून को पारित कर दिया गया है जिसका मकसद सरकारी नौकरी और कॉलेजों में दाखिले के लिए होने वाली परिक्षाओं में चोरी और धोखादड़ी को रोकना है इसके अनुसार परिक्षा में चीटिंग में मदद पहुचाने वालों के लिए 3 से 10 साल की जेल तक की सजा का प्रावधान है इतना ही नहीं कसूरवार ठहराए गए व्यक्ति पर 10 लाक रुपे से एक कड़ोर रुपे तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है इस नए कानून में परिक्षा दे रहे उम्मिद्वार के लिए किसी दंड का प्रावधान नहीं किया गया है उनके लिए सजा का निर्धारन परिक्षा ले रहे संबंदित प्रादिकरन के अपने नियमों के तहत ही होगा ये कानून केंद्र सरकार और उसकी टेस्टिंग एजेंसियों द्वारा आयवजित की जाने वाली ज्यादातर परिक्षाओं पर लागू होगा इस कानून के तहत सभी अपराद गैर जमानती होंगे और इनकी जाज वरिष्ट पुलिस अधिकारी करेंगे बीजेपी के नित्रत वाली केंद्र सरकार ने कहा है कि इस कानून को परिक्षाओं में कदाचार की रोक थाम करने वाला पहला केंद्रिय कानून बताया है और कहा है कि इससे परिक्षाओं में अधिक पार दर्शिता आएगी और निस्पक्षता और विस्वस्नियता बढ़ेगी लेकिन आलोचकों का कहना है कि सिर्फ कड़ी सजा के प्रावधान भर से इस समस्या का कोई असरदार हल नहीं निकलने वाला है उनकी दलील है कि धोखाधड़ी और वास्तविक उम्मिद्वार के बदले परिक्षा देने वालों के लिए भारत के दंड विधान में पहले से ही सजा का प्रावधान है राजसरकार की नौकरियों के लिए भरती करने वाले एक सरकारी संगठन के पूर्व चेर्मेन कहते हैं नया कानून बेअसर हो सकता है क्योंकि कोचिंग सेंटर्स छात्रों के साथ मिलकर उन्हें प्रवेस परिक्षा पास करने में मदद पहुचा सकते हैं साल 2022 में केंद्रिय जाच ब्यूरो ने एक रूसी हैकर को गिरफतार किया था उस हैकर पर ये आरोप लगाया गया था कि उसने प्रतिष्ठित आयाइटी की प्रवेस परिक्षा को कथित तोर पर हैक किया था इतना ही नहीं हैकर पर एक कोचिंग संस्तान के साथ मिलकर ये काम करने का आरोप भी लगाया गया था भारत में सरकारी नौकरी और बड़े और नामी कॉलेजों में दाखिले के मौके कम होते हैं प्रतियस परधा का माहौल रहता है यही वज़ा है कि परिक्षा में चोरी का चलन देखा जाता है UPSC हर साल सिविल सेवा परिक्षा के जरिए एक हजार नौकरियों के लिए इमतिहान करवाता है जिसमें लाखों लोग बैठते हैं वहीं इंजिनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश के लिए J.E. Men's परिक्षा में 12 लाग से अधिक शात्र शामिल होते हैं हाला कि नकल रोकने के लिए देश के कई राजियों ने सक्त कानून बनाये हैं राजस्तान ने 2022 में आंधर प्रदेश ने 1998 और उत्तर प्रदेश ने 1997 में ऐसे ही कानून बनाये थे पिछले साल गुजरात और उत्राखंड ने भी नकल रोकने के लिए कड़े कानून पास किये हैं लेकिन इन कानूनों के बापजूद राज्यों में नकल बदस्तूर जारी है भारत में अक्सर पेपर लीक होने की खबरें आती रहती हैं इसकी वज़ा से कई परिक्षाएं रद्ध करनी पड़ती हैं इंडियन एक्स्प्रेंस की एक रिपोर्ट के अनुसार बीते पांच वर्सों में भारत के पंद्रह राज्यों में नौकरी के लिए होने वाली 41 परिक्षाओं के परचे लीक हुए हैं तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या नकल रोकने का हल सजा में बढ़ोतरी हो सकता है क्या सजा बढ़ाने से नकल रुख जाएंगे एक पूर्व IPS अधिकारी हैं उनका मानना है कि परिक्षा केंद्र पर सुरक्षा बढ़ाना सबसे एहम कदम है उनका कहना है कि परिक्षा देने आये छात्रों पर डिजिटल टेक्टनोलोजी के जरिये सर्विलांत संभव है ये एक कारगर तरीका हो सकता है भारत में युवा उम्मिद्वार नकल के लिए नित नए तरीके अपना रहे हैं ये युबक इसके लिए डिजिटल टेकनोलोजी का भरपूर इस्तमाल करते हैं। राजस्तान में कुछ छात्रों ने अपने चपलों में ब्लूटूट डिवाइस लगाया था, जिसके जरिये परिक्षा हॉल के बाहर से लोग उन्हें जवाब बता रहे थे। हाली में तमिलाडू में ब्लूटूट इयरफोन के सहारे नकल करने के लिए 30 उम्मिद्वारों को गिरफतार किया गया था। ये परिक्षा इंडियन कस्टम सर्विस में नौकरी के लिए करवाई जा रही थी। नकल रोकने वाले कानून अब तक इसे रोकने में गयर प्रभावी रहे हैं। इसकी बड़ी वज़ा है नकल माफिया का संगठित होना, इन लोगों के तार कई बार उपर तक जुड़े होते हैं। इन में से कुछ राजनेतिक संरक्षन में काम कर रहे होते हैं। करनाटक में पुलिस की भरती के लिए हुई परिक्षा में नकल के लिए पिछले साल 65 लोगों को गिरफतार किया गया था। इस प्रकरन में राज्य की सत्तारूर पार्टी के एक नेता पर उंगलिया उठी थी। अदालतों में परिक्षा में नकल के मामले कई सालों तक चलते रहते हैं। दो साल पहले रेलवे की एक परिक्षा के नतीजों के बाद हिंसक प्रदर्शन हुए थे। उम्मिद्वारों का दावा था कि रिजल्ट में धांदली हुई है। बाद में इस परिक्षा को रद कर दिया गया था। इस परिक्षा में 7 लाक उम्मिद्वार थे जो 35,200 पदों के लिए अपलाई कर रहे थे। तो ये जो नया कानून बना है इससे नकल करना मुश्किल नहीं हो रहा। ये सिर्फ नकल करते पकड़े जाने वालों को सक्त सजा का प्राबधान करता है। ताजातरीन खबरों के लिए बने रहे दर्शनीूज के साथ।